हेलो दोस्तों, नमस्कार। 2 मई 2021 के करंट अफेयर में आपका स्वागत है। आज की वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना मत भूलिएगा। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगी, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। उसके अलावा ये पीडीएफ आपको Examgurooji ऐप से भी मिल जाएगी और ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप से ही आप एमपीपीएससी प्री 2020 के लिए हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, बुक कर सकते हैं, जो आपके घर पे हार्ड कॉपी के रूप में प्राप्त हो जाएंगे। 1299 में हिंदी मीडियम और 1399 में इंग्लिश मीडियम के नोट्स। इसके अलावा एमपीपीएससी की सबसे बड़ी टेस्ट सीरीज 499 में अवेलेबल है एप्लीकेशन पर, और मेंस के लिए टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल, अवेलेबल है। और तीसरा टेस्ट जो 1 तारीख को होने वाला था वो अपलोड कर दिया गया है। आप जिनने भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन की है वो टेस्ट जरूर अटैम्प्ट करें, और जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं की वो कभी भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके कभी भी टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हैं, आपकी कॉपी चेक की जाएगी। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे क्विक रिवीजन कल के पढ़े गए करंट अफेयर के प्रश्नों का। पहला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस या इंटरनेशनल लेबर डे कब मनाया जाता है? तो ये 1 मई को। दूसरा प्रश्न, अंतरा, सॉरी, राष्ट्रीय मिशन ऑक्सीजन एक्सप्रेस को गति प्रदान करने के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकंड किस सेना ने शुरू किया है? तो ये नौसेना के द्वारा शुरू किया गया। तीसरा प्रश्न है कि 30 अप्रैल को किस पूर्व अटॉर्नी जनरल का निधन हो गया? तो ये सोली सोराबजी हैं। चौथा प्रश्न है कि 30 अप्रैल को किस वरिष्ठ पत्रकार का निधन हो गया? तो इनका नाम रोहित सरदाना। और पांचवा प्रश्न है कि 30 अप्रैल को कहाँ की प्रसिद्ध निशानेबाज दादी चंद्रो तोमर का निधन हो गया? तो ये बागपत उत्तर प्रदेश से थी। वहीं छठवां प्रश्न है कि कौन सा देश सेल्फ ड्राइविंग वाहनों के उपयोग के लिए विनियमन की घोषणा करने वाला पहला देश बन गया है, यानी कि नियम कायदे बनाए हैं इसने, तो ये यूनाइटेड किंगडम है। और सातवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने कोरोना योद्धा योजना फिर से शुरू कर दी है? तो ये मध्य प्रदेश ने। आठवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार को ड्रोन से टीके की डिलीवरी की अनुमति दी गई है? तो तेलंगाना को। और नवा प्रश्न है कि बजाज ऑटो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये नीरज, नीरज बजाज। दसवां प्रश्न कि बेंगलुरु की अध्यापिका का क्या नाम है जिन्होंने जापान का order of the rising sun सम्मान जीता है? और ये श्यामला गणेश हैं। ये थे हमारे कल के पढ़े गए करंट अफेयर के प्रश्नों का क्विक रिवीजन। आगे बढ़ेंगे, आज के प्रश्नों की बात करेंगे। आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि 1 मई 2021 को गुरु तेग बहादुर जी की कौन सी जयंती या कौन सा प्रकाश पर्व मनाया गया? तो गुरु तेग बहादुर जी का 400वां प्रकाश पर्व मनाया गया, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो 1 मई को गुरु तेग बहादुर जी की जयंती मनाई जा रही है और ये उनके जन्मदिन का 400वां प्रकाश वर्ष है। गुरु तेग बहादुर जी कौन थे? तो ये गुरु तेग बहादुर जी सिखों के नवे गुरु थे और इनका जन्म जो हुआ था 1621 में अमृतसर में हुआ था। इनके पिताजी जो थे हर, श्री हरगोबिंद सिंह जी, ये छठवें गुरु थे और माता का नाम नानकी था। मुगल साम्राज्य जो शासक था औरंगजेब, इन्होंने 1675 में गुरु तेग बहादुर जी को मृत्युदंड की सजा दी थी और इन्होंने जो है गुरु तेग बहादुर जी ने मुगलों का जो धार्मिक उत्पीड़न मुगल कर रहे थे, खासकर कश्मीरी हिंदुओं के ऊपर, उनकी रक्षा की थी। आपको अगर इनके इतिहास के बारे में नहीं पता है तो मैं आप सभी लोगों को सलाह दूंगा कि आप कृपया इनके इतिहास को जरा पढ़ें। खासकर सिखों के जो गुरु रहे हैं उनके पूरे इतिहास को रहें कि किस प्रकार से उन्होंने मानवता की रक्षा के लिए सिख पंथ अलग चल गए, लेकिन मैं इसे हिंदू धर्म से अलग कहीं से कहीं तक नहीं मानता।
सिख गुरुओं ने हमेशा मानवता की वकालत की है। आप गुरु ग्रंथ साहिब में भी देखेंगे तो बहुत सारे हैं जो हिंदू धर्म ग्रंथ हैं उनसे चीज़ें ली गई हैं, उनका स्पष्ट उल्लेख है। और खासकर गुरु तेग बहादुर जी की बात करें तो एक्चुअल में हुआ था क्या, जब कश्मीर के अंदर हिंदुओं के ऊपर अत्याचार बढ़ गया औरंगजेब के समय, मुगल शासन के समय, तो उस समय के कुछ मुसलमान हिंदुओं ने आकर गुरु तेग बहादुर जी से कहा, अपनी बात की, उनकी पीड़ा बताई। तो उन्होंने कहा कि आप एक काम करो, उनसे कहो कि अगर आ, वो आ, अपने गुरु यानी कि उन्होंने उन हिंदुओं से कहा कि आप मुगलों से ये कहो कि आप अगर हमारे गुरु को इस्लाम कबूल करवा लेंगे तो हम भी इस्लाम कबूल कर लेंगे। तो औरंगजेब ने फिर इनको दिल्ली बुलवाया। दिल्ली बुलवाने के बाद पहले तो इनको कई प्रकार के लालच दिए गए कि आप इस्लाम को कबूल करें। जब इन्होंने इस्लाम को कबूल नहीं करा तो इन्हीं के जो शिष्य थे, तीन शिष्यों का नाम आता है, एक आते हैं भाई सतीदास। सतीदास जी को पूरे शरीर में रुई लपेट कर जिंदा आग लगा दी गई थी। उसके बाद आते हैं भाई मतीदास। मतीदास जी को जिंदा ही आरे से चीर दिया गया था, बीच में से दो जिंदा ही। और एक आते हैं भाई दयाल दास। दयाल दास जी को खोलते हुए पानी में पानी में पूरे उबाल दिया गया था। तो इतनी इनके सामने ताकि ये डर जाएं और डरने के बाद कबूल कर लें इस्लाम को, इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया और अंत में इनको आ, मार दिया गया, इनकी जो है गर्दन काट दी गई थी और इस प्रकार से इन, इनको शहीद किया गया था। अब इनके लिए चांदनी चौक करके एक जगह है, अगर आप दिल्ली गए होंगे चांदनी चौक, वहाँ पर शीश शीशगंज साहिब गुरुद्वारा है जहाँ पर इनका हत्या की गई थी और जहाँ पर इनका अंतिम संस्कार किया गया था वहाँ पर रकाबगंज साहिब गुरुद्वारा ये आज भी हैं। और आप सब लोगों को इनके बारे में पढ़ना चाहिए, खासकर इन्हें किस प्रकार से हिंदुओं की और उस समय के वैदिक धर्म की रक्षा की थी। तो इसके लिए पूरा हिंदू समाज हमेशा के लिए सिखों का, सिखों, सिख गुरुओं का आभारी है। आगे बढ़ेंगे, बात दूसरे प्रश्न की करेंगे कि एक मई को किन राज्यों का स्थापना दिवस मनाया जाता है। तो एक मई को दो राज्यों का स्थापना दिवस मनाया जाता है, एक मनाया जाता है गुजरात और दूसरा महाराष्ट्र, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो एक मई को गुजरात और महाराष्ट्र के स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है। जो राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया था उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग बना था फजल अली की अध्यक्षता में, और इसकी आयोग की अनुशंसा पर राज्यों को भाषा के आधार पर बांटा गया था। तो उसी के बाद जो उस समय का बॉम्बे राज्य था, बॉम्बे राज्य को दो भागों में बांटा गया, एक मई 1960 को गुजरात में और महाराष्ट्र में। जहां लोग गुजराती और कच्छी भाषा बोलते थे वो क्षेत्र गुजरात, उसको मिलाकर गुजरात बनाया गया, और दूसरा क्षेत्र जहां पर कोंकणी और मराठी बोली जाती थी उसको महाराष्ट्र में मिलाया गया। बात करेंगे गुजरात और महाराष्ट्र की, तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, मुख्यमंत्री विजय रूपाणी है और राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो राजधानी मुंबई है, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी हैं। बात तीसरे प्रश्न की होगी कि किस देश ने जानवरों के लिए कोविड नाइन्टीन के टीके का उत्पादन किया है, और ये किया गया है रूस के द्वारा, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो रूस ने जानवरों के लिए कोविड नाइन्टीन टीकों की पहली बैच का उत्पादन किया है और इस वैक्सीन का नाम वेक कोव रखा गया है, राइट। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा था कि मनुष्यों के साथ साथ ये वायरस जो है अब धीरे धीरे जानवरों में भी जा रहा है, उसकी संभावना की पुष्टि की है। और इसी को लेकर म्यांमार डेनमार्क के अंदर वायरस मनुष्यों से मिंक नाम का एक पक्षी होता है उसमें स्थानांतरित हुआ था और उसके बाद काफ़ी सारे मिंक को वहाँ पर मारा गया था। बात करेंगे रूस की, तो इसकी राजधानी मास्को है, राष्ट्रपति यहाँ के व्लादिमीर पुतिन है और मुद्रा यहाँ की रूबल है। अब मैप में मैं आपको अब रूस लिए चलता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हमारा भारत है और हमारे भारत से अगर आपको रूस जाना है तो मूव करना पड़ेगा आपको ऊपर उत्तर की तरफ। उत्तर की तरफ ये देखेंगे चाइना, चाइना के बाद मंगोलिया, ये जो ब्लू कलर का देश है, और ये जो ग्रीन कलर का देश है ये रूस है। रूस इधर अमेरिका के पास में अलास्का है, अलास्का से जो बेरिंग जल संधि होती है यहाँ से शुरू होता है और इस तरफ पूरे यूरोप तक फैला हुआ है। एक्चुअल में रू, रूस जो है वो दो महाद्वीपों में है। ये वाला जो यहाँ से ये पहाड़ दिख रहे हैं ये यूराल पर्वत श्रृंखला है और यूराल पर्वत श्रृंखला के आगे एक यूराल नदी है, ये यूराल नदी है। तो ये ये जो पहाड़ दिख रहे हैं यहाँ पर, इन पहाड़ों के पूर्व में यूरो एशिया है और इसके पश्चिम में आप देखेंगे तो यूरोप है, राइट। तो ये इसकी राजधानी जो मास्को है वो यूरोप में है और इसकी अधिकांश जनसंख्या यूरोप में ही निवास करती है, ये आपको याद रखना है। और यहीं पर दुनिया की सबसे लंबी रेलवे लाइन जो ट्रांस साइबेरियन रेलवे लाइन है वो यहीं पर है, वो एशिया में चाइना के पास से शुरू होती है और यहाँ पर मास्को पर आकर रुकती है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने चौथा है कि एक मई से किस देश से अमेरिकी और नाटो सेना की वापसी शुरू हो गई है? और अमेरिकी और नाटो सेना की वापसी अफगानिस्तान से शुरू हो गई है, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने घोषणा की थी कि एक मई से अमेरिका और नाटो सेना की वापसी यहाँ से हो जाएगी और इसकी शुरुआत हो गई है। अफगानिस्तान से पूरी अमेरिका की जो सेना है और नाटो की सेना है वो 11 सितंबर 2021 तक वापस हो जाएगी। वर्तमान में अफगानिस्तान में करीब ढाई हज़ार अमेरिकी सैनिक हैं और सात हज़ार नाटो सैनिक हैं जो कि अब अफगानिस्तान में तैनात हैं। अब इन अफगानिस्तान में ये जो सैनिक हैं वो कब से हैं? तो ये जो हैं 2001 से हैं। 2001 सितंबर आपको याद होगा, सितंबर 2001 में 9/11 का हमला हुआ था, जो अमेरिका का अमेरिका के अंदर एक बिल्डिंग है उस पर अलकायदा के ग्रुप में उसका जो मुखिया था वो यह था लादेन, और उसके द्वारा उसको उड़ा दिया गया था। काफ़ी सारे लोगों की वहाँ पर मृत्यु हो गई थी। और उसके बाद अमेरिका ने अफगानिस्तान, चूंकि उस समय तालिबान के कंट्रोल में था, 1996 में अफगानिस्तान पर तालिबान जो कि एक्सट्रीमिस्ट एक प्रकार के कट्टरपंथी मुस्लिम हैं, उन्होंने कब्जा किया और कब्जा करने के बाद वहाँ पर अलकायदा फला फूला। 2001 में उन्होंने अमेरिका पर यह हमला किया था अलकायदा के द्वारा। तो उसी के बाद अमेरिका ने सितंबर 2001 के बाद ही यहाँ पर अपनी सेना को डिप्लॉय करना चालू कर दिया था। यहाँ के जो एक पक्ष अफगानिस्तान में ही तालिबान का विरोध कर रहा था। जो तालिबान का विरोध कर रहे थे उनको अमेरिका ने सहयोग दिया और धीरे धीरे वहाँ पर तालिबान को पीछे हटाने में हटाते रहे और इसमें काफ़ी लंबा पैसा, समय और पैसा भी खर्च अमेरिका ने अपना किया, लेकिन फाइनली उन्हें रियलाइज़ हुआ कि यहाँ पर ये सब पॉसिबल नहीं है और फिर उन्होंने अपनी सेना को वहाँ से हटाने का फैसला किया। ओबामा जब राष्ट्रपति थे तो उनके समय में ये फैसला किया गया था, फिर ट्रंप के समय में कुछ सैनिक वापस गए, तो फाइनली बाइडन साहब के समय में पूरी अमेरिका अपना जो सैनिक है वो यहाँ से वापस ले रही है। अब धीरे धीरे वहाँ पर अमेरिका ने तालिबान के साथ एक शांति समझौता किया है और ऐसे में अब देखना ये होगा कि तालिबान किस और रुख करता है। तालिबान एक प्रकार का कट्टरपंथी ग्रुप है जो शरीयत और जो इस्लाम के कट्टरपंथी चीज़ें हैं उसको पूरे देश में आ, फैलाना चाहता है और वही वहाँ पर क्या कर रहा है, आ, पर जो बम वगैरह हैं वो फोड़ता है, आत्मघाती हमले करता है। तो ये सारी चीज़ें तालिबान के द्वारा वहाँ पर की जाती है ताकि जो वर्तमान सरकार है उसको डीस्टेबलाइज किया जा सके। बात करेंगे अफगानिस्तान की, तो यहाँ की जो राजधानी है वो काबुल है, राष्ट्रपति अशरफ गनी है और मुद्रा यहाँ की अफगानी है। मैप में मैं आपको अब अफगानिस्तान लिए चलता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हमारा भारत और हमारे भारत से अगर आपको अफगानिस्तान जाना है तो अफगानिस्तान और भारत की सीमा मिलती है। कहाँ पर मिलती है मैं आपको बता देता हूँ। ये भारत का जम्मू कश्मीर है, लेकिन अब इसको ये ऊपर वाला क्षेत्र है लद्दाख कहलाता है। लद्दाख का ये वाला जो क्षेत्र है वो गिलगिट बाल्टिस्तान क्षेत्र है, जो वर्तमान में पाकिस्तान के अधिकार में है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर इसे कहते हैं। यहाँ पर इसकी सीमा जो है वो अफगानिस्तान के साथ में मिलती है भारत की सीमा। ये हिंदुकुश की पहाड़ियाँ एक्चुअल में हिमालय का ही जो ट्रांस हिमालय का पश्चिमी जो हिस्सा है, पश्चिमी हिस्से की तरफ जो पहाड़ियाँ जाती हैं, ये जो पहाड़ियाँ हैं ये क्या कहलाती हैं, ये हिंदुकुश पर्वत श्रृंखला कहलाती है और यहीं पर अफगानिस्तान स्थित है और इसकी जो राजधानी है वो काबुल है। ये आप याद रखेंगे। आसपास इस तरफ पाकिस्तान है, ऊपर की तरफ देखेंगे ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, इधर ईरान की सीमा लगी हुई है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने पांचवा है कि नाटो का सैन्य अभ्यास डिफेंडर यूरोप 21 ये किस देश में शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है अल्बानिया में, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसे शॉर्ट में नाटो कहा जाता है, इसने संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य देशों के हजारों सैन्य बलों के साथ अल्बानिया में एक संयुक्त सेना अभ्यास शुरू किया है। इसका नाम है डिफेंडर यूरोप 2001। ये पश्चिम बाल्कन में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से सबसे बड़े पैमाने का अभ्यास है और डिफेंडर यूरोप बड़े पैमाने पर अमेरिकी सेना के नेतृत्व में किया जा रहा है। इसमें प्रकृति में रक्षात्मक यानी कि ये जो है डिफेंड कैसे किया जाए अगर कोई हमला होता है तो, और निवारक आक्रामकता है, मतलब आक्रामकता ऐसी अपनाई जाए कि हम लड़ सकें। लड़ने का मतलब हम हमला नहीं करना, लेकिन कोई हमला होता है तो हम कैसे खुद का बचाव करें, तो इस पर केंद्रित एक बहुत सारे देशों का एक संयुक्त अभ्यास है। बात करेंगे हम उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो की भी और अल्बानिया की भी। बात उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन की बात करें तो इसकी जो और स्थापना हुई थी वो चार, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को हुई थी और मुख्यालय इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और सदस्य देशों की संख्या यहाँ पर तीस है। वहीं अगर अल्बानिया की बात करें तो यहाँ की राजधानी तिराना है, राष्ट्रपति इलिर मेटा है और मुद्रा यहाँ की लेक है। अब मैं आपको बताया कि चलता हूँ कि जो नाटो है ये पहले उनतीस देशों का समूह हुआ करता था, वर्तमान में तीस देश बन गए हैं और जो इसका लेटेस्ट देश बना है, तीसवां देश जो बना है वो बना है छः फरवरी को, छः फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। इसका नाम है मैसेडोनिया या उत्तरी मैसेडोनिया भी इसे कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है कि उत्तरी मैसेडोनिया या मैसेडोनिया इसका नया देश है। अल्बानिया मैसेडोनिया बिल्कुल पास पास में है। मैप में मैं आपको अब अल्बानिया लिए चलता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये हमारा भारत है और हमारे भारत से अगर आपको अल्बानिया जाना है तो आपको यूरोप में जाना पड़ेगा। यूरोप जाने के लिए आप जाएंगे, ये यूरोप में आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये जो मेडिटेरियन यानी भूमध्य सागर है, यहाँ पर आप देखेंगे ये ग्रीस है रेड कलर का, और ये जो देश आपको दिखाई देगा ये अल्बानिया है, राइट। ये जो देश है ये क्या है, ये अल्बानिया है। अल्बानिया देखेंगे तो इसके ऊपर कौन सा है, मोंटेनेग्रो है। इस तरफ देखेंगे तो कोसोवो देश है, इधर नॉर्थ मैसेडोनिया है, ये वही मैसेडोनिया है जो इसका सबसे नया सदस्य बना है, और इधर इसकी सीमा जो है वो ग्रीस के साथ में लगी हुई है। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है इस तरफ ये मेडिटेरियन सी है, मेडिटेरियन सी में ही ये जो है ये एड्रियाटिक सी कहा जाता है, जो अल्बाना, अल्बानिया के साथ में इसकी जो सीमा इस तरफ लगी हुई है वो, राइट। ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके सामने छठवां है कि वैश्विक स्तर पर शीर्ष दस सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में कौन सी भारतीय कंपनी शामिल हुई है? तो इसमें शामिल हुई है एल आई सी, यानी कि भारतीय जीवन बीमा निगम, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो दो हज़ार इक्कीस के लिए ब्रांड फाइनेंस इंश्योरेंस दो हज़ार, सॉरी, इंश्योरेंस हंड्रेड इसकी एक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट में जो भारत सरकार की स्वामित्व वाली बीमा कंपनी है, बीमा जीवन बीमा निगम, life insurance corporation of India, ये वैश्विक स्तर पर तीसरी सबसे मजबूत और दसवीं सबसे मूल्यवान ब्रांड, बीमा ब्रांड के रूप में उभरी है। और वैश्विक स्तर पर सबसे मूल्यवान और सबसे मजबूत ब्रांडों की पहचान के लिए लंदन का ब्रांड वैल्यूएशन कंसल्टेंसी फर्म है, उसके द्वारा ये रिपोर्ट हर साल जो है जारी की जाती है। और दुनिया की सबसे मूल्यवान वैश्विक बीमा ब्रांड है पिंग इन इंश्योरेंस, ये चाइना की है, जबकि सबसे मजबूत है ग्लोबल इंश्योरेंस ब्रांड जो है वो पोस्ट इटालियन है, जो कि इटली का है, यानी सबसे मूल्यवान पिंग इन है चाइना का, और सबसे मजबूत जो है वो पोस्ट इटालियन है जो कि इटली का है। ये आपको याद रखना है। बात करेंगे भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एल आई सी की, तो भारत सरकार के स्वामित्व वाली एक कंपनी है और स्थापना हुई थी एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को। मुख्यालय इसका मुंबई में है। बात सातवें प्रश्न की होगी कि एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो ये नियुक्त किए गए हैं अमिताभ चौधरी, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो अमिताभ चौधरी को बैंक बोर्ड के द्वारा तीन से और ज़्यादा वर्षों के लिए ये जो एक्सिस बैंक है इसके प्रबंध निदेशक यानी एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। इनका ये दूसरा कार्यकाल होगा, यानी इससे पहले ये कार्यकाल पूरा कर चुके हैं और ये तीन साल का होगा। एक जनवरी 2022 से इकतीस जनवरी 2024 तक इनका कार्यकाल चलेगा। वहीं पहली बार ये एक जनवरी 2019 से इकतीस दिसंबर 2021 तक तीन साल की अवधि के लिए एक्सिस बैंक के रूप में इनको नियुक्त किया गया था। वो कार्यकाल इनका पूरा हो चुका होने वाला है इकतीस दिसंबर 2021 को, तो इससे पहले इनको अब और इनके कार्यकाल को तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। इससे पहले ये H D F C Standard Life Insurance company में एम डी और सी ई ओ थे। बात करेंगे एक्सिस बैंक की, इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, मुख्यालय मुंबई में है और C E O M D Amitabh Chaudhary हैं। बात होगी आठवें प्रश्न की कि किस कंपनी द्वारा निर्मित दुनिया के सबसे बड़े हवाई जहाज की दूसरी परीक्षण उड़ान हुई है और इसको निर्मित किया गया है स्ट्रेटोलॉन्च के द्वारा, यानी कि बी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है। तो स्ट्रेटोलॉन्च ये विश्व का सबसे बड़े हवाई जहाज है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये इस प्रकार से दो हवाई जहाज़ों को पैरेलल जोड़ा गया है और इसे कैलिफोर्निया में मोहावे एयर और स्पेस पोर्ट से दूसरी सफल उड़ान इसने पूरी की है। दो हज़ार दो सौ बीस टन से अधिक पेलोड यानी अपने साथ ये माल सामान ले जा सकता है 220 टन। और इस विमान का जो पंख फैलाव है करीब वो 117 मीटर का है और 117 मीटर अमेरिकी फुटबॉल का मैदान जो होता है उससे एक बड़ा होता है। आप याद कर लीजिए 117 मीटर कितना हो सकता है, तो 117 में आप जो है तीन का गुणा कर दीजिए, क्योंकि एक, एक मीटर में लगभग तीन दशमलव दो आठ फीट होते हैं, तो सिंपल से तीन सौ साढ़े तीन सौ फिट इसकी जो है लंबाई है। और इसे इसका नाम है रॉक। रॉक क्या है, वहाँ का जो मध्य पूर्व का है उसका एक पौराणिक पक्षी है, राइट। तो उस पौराणिक पक्षियों जैसे हमारे यहाँ पुराण वगैरह है तो वहाँ की भी लोकल की मैथोलॉजी कहानियाँ हैं, उसी प्रकार में रॉक एक विशाल पक्षी है, वो इतना ही बड़ा माना जाता है। बात करेंगे नवे प्रश्न की कि एक मई को किस अभिनेता का निधन हो गया है और इनका नाम है मेजर विक्रमजीत कंवरपाल, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो एक मई 2021 को प्रसिद्ध अभिनेता विक्रमजीत कंवरपाल का निधन हो गया, 52 वर्ष के थे और कोविड नाइन्टीन से संक्रमित थे। इन्होंने अपने करियर में कई सारी फिल्में, टीवी शो और वेब सीरीज में काम किया है। ये पहले भारतीय सेना में थे, इनके पिता भी भारतीय सेना में थे। 1989 में ये भारतीय सेना में शामिल हुए थे। 2002 में ये मेजर के रूप में वहाँ से सेवानिवृत्त हुए और उसके बाद ये फिल्मों, वेब सीरीज में इन्होंने कई सारे रोल निभाए हैं। बात करेंगे दसवें प्रश्न की कि ग्लोबल फॉरेस्ट गोल्स रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी की गई है, तो ये जारी की गई है संयुक्त, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, यानी कि ए ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। डिटेल देख लीजिए क्या है, तो संयुक्त राष्ट्र ने ग्लोबल फॉरेस्ट गोल रिपोर्ट 2021 जारी की है और इस रिपोर्ट में करीब 1.6 बिलियन लोग जो हैं वो वनों पर निर्भर करते हैं और ये 1.6 बिलियन मतलब लगभग दुनिया की कुल आबादी का 25% लोग वनों पर निर्भर हैं।
दुनिया में जो गांव में जनसंख्या रहती है, गांव में रहने वाली जनसंख्या में से 40% लोग सवाना और जंगलों में रहते हैं। सवाना क्या है? ये अफ्रीका के घास के मैदान हैं। इन घास के मैदानों में दूर दूर छोटे छोटे पेड़ होते हैं। आपको याद रखना, कटीली झाड़ियों टाइप छोटे छोटे पेड़ होते हैं, इसको सवाना कहा जाता है ऐसों में। और जंगलों में रहते हैं, यानी कि कुल दुनिया की 20% आबादी जंगलों में रहती है और 25% आबादी जंगलों पर निर्भर करती है। कोविड नाइन्टीन के दौरान वन आश्रित जो आबादी है उसको आय में कमी आई है, नौकरी में कमी आई है, बाजारों और सूचना तक कम पहुंच का सामना उनको करना पड़ा है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण लोग घरों में बंद हैं और उसके बाद से जो उत्पादक काम है वो सारी कम हुए हैं। उसके अलावा कई सारे देशों के लिए संयुक्त राष्ट्र ने लक्ष्य भी रखे हैं कि कौन अपने यहाँ कितना फॉरेस्ट बढ़ाएगा। भारत के लिए भी उसमें लक्ष्य रखा गया है, करीब बीस हज़ार हेक्टेयर में भारत का लक्ष्य है कि वो अपने यहाँ प्लांटेशन करे। ये था आज का हमारा current affairs का वीडियो। अब बात करेंगे कल के सवाल की। कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि ऊर्जा ट्रांजिशन सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है और इसमें भारत का सत्तासीवां स्थान है, यानी कि डी ऑप्शन प्रश्न का सही उत्तर है। अब आज के सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं। आज का हमारा सवाल है कि डब्ल्यू एच ओ की ई टू ज़ीरो टू फाइव पहल किस रोग के उन्मूलन से संबंधित है? 25 देशों में इनमें से कौन सा रोग जो है उन्मूलित किया जाना है, इसका लक्ष्य डब्ल्यू एच ओ ने रखा है। तो इस प्रश्न का जवाब जरूर दीजिएगा और ये बताना मत भूलिएगा आज का हमारा वीडियो कैसा लगा। ये आज का वीडियो करेंगे यहीं समाप्त। आप लोगों का धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।